नागरिकता कानून को लेकर देश भर में विरोध प्रदर्शन लगातार बढ़ते जा रहे हैं। कई राज्यों में इस विरोध प्रदर्शन ने हिंसा का रूप ले लिया है। इसी बीच नागरिकता कानून के खिलाफ दिल्ली महिला कांग्रेस की कार्यकर्ता आज प्रदर्शन कर रही हैं। बता दें कि वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन कर रही कई महिला कार्यकर्ताओं को हिरासत में लिया गया है। साथ ही भीम आर्मी के नेता चंद्रशेखर रावण को भी हिरासत में लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पुलिस ने जामा मस्जिद इलाके में प्रदर्शन करने को लेकर इजाजत देने से इनकार कर दिया था, जिसके चलते भीम आर्मी ने नेता चंद्रशेखर रावण को हिरासत में ले लिया है। पुलिस की गिरफ्त में आने के बाद चंद्रशेखर ने ट्वीट कर कहा कि मैं आज़ाद हूँ, जामा मस्जिद जा रहा हूँ। ऐसा बताया जा रहा है कि दिल्ली में एक बार फिर बड़ा विरोध प्रदर्शन होने की आशंका है। हालांकि पुलिस प्रशासन और खुफिया एजेंसी अलर्ट हो गई है। इधर दिल्ली में मेट्रो ने एहतियात के तौर पर शुक्रवार सुबह दो स्टेशनों जामिया मिलिया इस्लामिया, जसोला विहार, शाहीन बाग को बंद कर दिया गया है। सीलमपुर में पुलिस की 10 अतिरिक्त कंपनियां तैनात की गई हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.